हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Notesbook I A S में। हम लोग जैसे कि पिछले दस वर्षों में बीपीएससी के द्वारा जो प्रश्न पूछे गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन यानी पॉलिटी के सेक्शन से, उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो हम लोग जो है डिस्कशन कैसे करते हैं उस प्रश्नों का, पहले हम उसके बारे में जानते हैं कि हमारा टॉपिक क्या है। जैसे रोज़ हम लोग एक अलग टॉपिक उठाते हैं, जैसे संविधान में जो टॉपिक दिए गए हैं, जैसे मान लीजिए उद्देशिका है, संविधान के स्रोत हैं, मौलिक अधिकार हैं, राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, फिर राज्य की कार्यपालिका है, सर, सर्वोच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय है। वैसे ही हम लोग टॉपिक वाइज एक टॉपिक उठाते हैं, उस टॉपिक पे हम लोग पहले चर्चा करते हैं, डिस्कशन करते हैं। उसके बाद से जो उस टॉपिक पर पिछले दस वर्षों में बीपीएससी के द्वारा प्रश्न पूछे गए हैं उस पर हम लोग पूर्णतः डिस्कशन करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इस प्रोसेस से आपको एक जो आपका स्टडी प्लान है, मुख्य रूप से आपने जो पहले से पढ़ रखा है उसका आपका एक रिवीजन हो जाएगा, और दूसरा जो आप उसके आधार पे पीवाईक्यू जो किया जाएगा जो पिछले दस वर्षों में पूछा गया है, उससे आपका जो है एक ट्रेंड जो है जो बीपीएससी का जो पूछा जाता है या पिछले दस वर्षों में क्या ट्रेंड रहा बीपीएससी के द्वारा, वो भी आपको पता चल जाएगा। तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं मुख्यतः दो तीन टॉपिक पे। वो कौन कौन से टॉपिक रहेगा, तो वो टॉपिक रहेगा मुख्य रूप से एक तो आपका रहेगा लोकसभा और दूसरा रहेगा Rajya Sabha. एक लोकसभा रहेगा और दूसरा Rajya Sabha. तो लोकसभा और राज्य, तो हम लोग डिस्कशन करेंगे आज एक तो लोकसभा और एक तो Rajya Sabha के बारे में। तो लोकसभा और Rajya Sabha में हम लोग देखते हैं कि जो संसद होता है वो संसद के दो सदन होते हैं, यानी जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव है उसके दो सदन है, एक लोकसभा और एक Rajya Sabha. <clears throat> तो इसमें जो लोकसभा है वह निचली सदन होती है और यह अपर हाउस होता है, यानी इसको उच्च सदन भी कहा जाता है, उच्च सदन या वरिष्ठों का सदन भी, वरिष्ठों का सदन भी कहा जाता है। तो मुख्य रूप से तो इसको ये कहा जाता है, लेकिन हम लोग अब एक एक करके देखेंगे कि लोकसभा जो है इसके बारे में। तो मुख्यतः हम लोग जानते हैं कि संसद के बारे में आर्टिकल उन्यासी में लिखा गया है कि संसद तीन चीजों से मिलकर बनेगी, लोकसभा, Rajya Sabha और राष्ट्रपति। तो किससे किससे मिलकर बनेगी? राष्ट्रपति, Rajya Sabha और Lok Sabha, जिसमें आर्टिकल अस्सी अस्सी अनुच्छेद अस्सी में प्रावधान है Rajya Sabha के बारे में और आर्टिकल इक्यासी में प्रावधान किया गया है Lok Sabha के बारे में। तो हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे कि Lok sabha के बारे में कि Lok sabha में कौन से सदस्य होते हैं, उनकी क्राइटेरिया क्या होती है, वो उनको जो है निर्हर कैसे घोषित किया जाता है, उनकी अर्हता क्या है, या कौन कौन ऐसे राज्य हैं जिनमें ज़्यादा Lok sabha की सीटों की संख्या है, कौन कौन ऐसे राज्य हैं जहां Lok sabha की सीटों की संख्या कम है, और एक कैसे निर्धारित किया जाता है, Lok sabha में जो चुनाव होता है वो किस पद्धति पे होता है, Rajya Sabha में जो चुनाव की प्रणाली है वह किस पद्धति पे होती है। तो इस पे हम लोग देखें तो पहले हम लोग देखेंगे Rajya Sabha के बारे में, फिर हम लोग पढ़ेंगे Lok sabha के बारे में। तो देखते हैं Rajya Sabha के बारे में। Rajya Sabha का वर्णन किसमें किया गया है? तो Rajya Sabha का जो वर्णन है वह आर्टिकल अस्सी में किया गया है। Rajya Sabha है क्या? तो जैसे आप लोग जानते हैं कि वरिष्ठों का सदन है। Rajya Sabha का जो संगठन होता है, जो सदस्यों की संख्या होती है वह कितनी है? तो अधिकतम दो सौ अड़तीस और प्लस बारह, यानी कितना हो गया दो सौ अड़तीस और बारह, इसका मतलब दो सौ पचास। यानी Rajya Sabha में सदस्यों का जो स्ट्रेंथ है वो दो सौ पचास है। अब दो सौ पचास में कौन कौन? तो दो सौ जो अड़तीस है, यानी दो सौ जो अड़तीस जो है वो आप देख सकते हैं वो कहाँ से है, तो वह है आपके राज्यों से, स्टेट से है। वैसे ही जो बारह है वो कहाँ से है? ये जो बारह हैं ये मनोनीत किए जाते हैं। किसके द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। तो बारह लोगों को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं Rajya Sabha में। और यह जो बारह लोग होते हैं वह किन किन क्षेत्रों से आते हैं जो मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा? वह आते हैं चार क्षेत्रों से। कला, दूसरा होता है विज्ञान, तीसरा है साहित्य और चौथा है समाज सेवा। तो इन चार जगहों से आने वाले जो व्यक्ति हैं उनको मनोनीत करता है कौन? President of India.
तो उनको मनोनीत करते हैं राष्ट्रपति। तो बारह लोगों को, बारह ऐसे लोगों को तो मनोनीत करते हैं। मनोनीत करने का काम किसका है? प्रेसिडेंट का है। क्यों, किसमें? Rajya Sabha में। तो क्या वे Lok Sabha में भी मनोनीत करते हैं? बिल्कुल वहां पर भी करते हैं। उसमें जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसके बारे में देखेंगे कितने कितने लोगों को करते हैं और क्यों करते हैं और किस प्रोसेस से करते हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि Rajya Sabha का टोटल स्ट्रेंथ जो है वो कितना है? दो सौ पचास है। दो सौ पचास है, जिसमें से आप यूटीज की बात करें, यूनियन टेरिटरीज की, केंद्र शासित प्रदेशों की, तो केंद्र शासित प्रदेशों में आप देखेंगे मात्र तीन ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं। कौन कौन से? अभी तो फिलहाल जम्मू कश्मीर में अभी चुनाव हो रहा है, तो वहां पे विधानसभा का भी चुनाव हो जाने के बाद फिर वहां निर्धारित होगा। फिलहाल में तीन ही राज्यों में विधानसभा है। जो तीन कौन कौन से, मतलब तीन राज्य का मतलब तीन केंद्र शासित प्रदेश। अब केंद्र शासित प्रदेश पर गवर्नर नहीं बल्कि एल जी होते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। और देखिए यूटी जो होते हैं दो तरह के होते हैं। एक तो जहाँ पे विधानसभाएं हैं, ऐसी यूटी, ऐसी केंद्र शासित प्रदेश जहाँ पे विधानसभा है, वहाँ पे गवर्नर होता है एल जी के द्वारा, राष्ट्रपति एल जी नियुक्त करते हैं। और जहाँ पे विधानसभाएं नहीं है वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन यानी एडमिनिस्ट्रेटिव को नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो एल जी कहाँ कहाँ पे और कहाँ कहाँ विधानसभा है, किन किन केंद्र शासित प्रदेशों में है? दिल्ली में, दिल्ली में है, दूसरा पुदुचेरी में है, और तीसरा आपका जम्मू एंड कश्मीर में है। तो तीन जगहों पे है। कहाँ कहाँ पे? दिल्ली, पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर। तो टोटल केंद्र शासित और राज्यों से मिलाकर कितने प्रतिनिधि होंगे? दो सौ अड़तीस, और बारह मनोनीत करेंगे राष्ट्रपति चार क्षेत्रों से। अब ये दो सौ अड़तीस जो स्ट्रेंथ आपको दिखाई दे रहा है राज्यों से, और ये बारह जो कुल मिला के दो सौ पचास हो रहा है। वर्तमान समय की अगर बात की जाए, वर्तमान में स्ट्रेंथ कितना है? दो सौ पैंतालीस है, दो सौ पैंतालीस है। अब इनकी बात आती है कि इनकी नियुक्ति कैसे होती है, मतलब इनका निर्वाचन कैसे होता है। सॉरी, नियुक्ति इनकी नहीं होती है, इनके निर्वाचन होता है। तो इनका निर्वाचन होता कैसे है, तो आइए देखते हैं हम लोग इनका निर्वाचन कैसे होता है। जो Rajya Sabha का मेंबर होते हैं उनका निर्वाचन कैसे होता है, उनका कार्यकाल क्या होता है। तो Rajya Sabha जो है इनके सदस्यों का निर्वाचन, इनके सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है? एकल संक्रमणीय मत के अनुपातिक प्रणाली के अनुसार, इसके अनुसार होता है। तो Rajya Sabha के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव ऐसे होता है। लेकिन करता कौन है? जो Rajya Sabha के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव करता कौन है? तो उनका चुनाव सभी राज्यों के जो विधानसभाएं हैं, सभी राज्यों में जो राज्यों की लेजिस्लेटिव है, उस विधानसभा में से, विधानसभा में होते कौन लोग हैं? तो विधानसभा में होते हैं M L A, M L A जिसको आप लोग कहते हैं विधायक। तो ये इनके चुनाव में भाग लेते हैं, यानी member of legislative assembly, member of legislative assembly जो होते हैं वो इनके चुनाव में भाग लेते हैं। तो एक तरह से ये भी कह सकता कहा जा सकता है कि इनके सदस्यों का जो चुनाव होता है वह होता कैसे है? परोक्ष रूप से बिल्कुल ही नहीं होता है। तो होता कैसे है? अप्रत्यक्ष रूप से। कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से। तो एक चीज तो ये हो गई कि हाँ, इनके सदस्यों का जो चुनाव होता है, इलेक्शन होता है, वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है। अब हम लोग देखेंगे कि Rajya Sabha के जो सदस्य बनते हैं उनकी योग्यता क्या होती है, क्राइटेरिया क्या है। तो योग्यता क्या है? पहला तो योग्यता है कि वह भारत की नागरिक होना चाहिए। फर्स्ट, भारतीय नागरिक नागरिक होना चाहिए। दूसरा, Rajya Sabha के मेंबर बनने के लिए न्यूनतम आयु, मिनिमम जो एज है वो कितना है? Thirty years. कितना एज होना चाहिए? तीस वर्ष कम से कम। और मैक्सिमम की बात की जाए तो संविधान में नहीं है बिल्कुल, क्योंकि मैक्सिमम तो एक बार बनने के बाद कितना हो बार बन सकते हैं, कितना बार चुनाव लड़ सकते हैं, तो इसलिए मिनिमम जो एज है वो थर्टी इयर्स है। यानी कम से कम Rajya Sabha का जो मेंबर जो व्यक्ति बनता है उसको कितना वर्ष, उसकी आयु कम से कम होनी चाहिए? तीस वर्ष होनी चाहिए। लेकिन इसका जो अध्यक्षता करता है इस Rajya Sabha का, जो अध्यक्षता करता है यानी उसको सभापति कहा जाता है, यानी वो होता कौन है? आपका वाइस प्रेसिडेंट। उसकी मिनिमम एज पैंतीस इयर्स है, पैंतीस वर्ष है। तो ये तो रहा इनके सदस्यों की योग्यता। अच्छा, इनके सदस्यों की योग्यता के बारे में और निर्भरता के बारे में R P A nineteen fifty one, R P A nineteen fifty, इसमें कुछ क्राइटेरिया दिए गए हैं, प्रावधान दिए गए हैं। यानी रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट उन्नीस सौ पचास। तो ये क्या है, हिंदी में इसको कहा जाता है लोक प्रतिनिधित्व एक्ट अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। तो ये दो तो क्राइटेरिया है ही है, साथ में वो पागल और दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पे ना हो, ये सारी चीजें, कोई किसी आपराधिक मामले में लिप्त ना हो, ये भी क्राइटेरिया उसमें है। और अगर किसी व्यक्ति को दो या दो से अधिक वर्ष की सजा सुना दी गई हो न्यायालय के द्वारा और सजा सिद्ध हो गया हो, तो वह व्यक्ति मेंबर नहीं रह सकता है, तुरंत ही उसकी सदस्यता क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। वह तुरंत ही उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। और इस तरह की जो सदस्यता समाप्त होती है उसको कौन करता है समाप्त? राष्ट्रपति करता है। किसके परामर्श से भाई? चुनाव आयोग, और चूंकि न्यायालय के निर्णय से। तो ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस तरह की जो निर्भरता होती है क्या उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है क्या, यानी क्या उसकी जुडिशियल रिव्यू की जा सकती है? तो इस तरह की जो निर्भरता होगी उस पर जुडिशियल रिव्यू बिल्कुल ही नहीं की जा सकती, क्योंकि न्यायपालिका ने ही खुद उसको निर्भर घोषित किया है। इसमें एक था सेक्शन चौरासी थ्री, उसको न्यायालय ने दो हज़ार तेरह में वो समाप्त कर दिया, क्योंकि इसमें ये क्या कहता था कि तीन माह इनको समय दिया जाए, तो वो अब समाप्त है प्रेजेंट में। तो ये तो हो गया Rajya Sabha के बारे में। इनके सभापति जो होते हैं उनका चुनाव वो इसके सदस्य नहीं होता है, आप जानते ही हम लोगों ने पढ़ा है उपराष्ट्रपति में। उपसभापति को भी हम लोगों ने पढ़ा है कि उपसभापति इन्हीं में से किसी एक व्यक्ति को चुना जाता है। तो ये तो हो गया Rajya Sabha. और Rajya Sabha में जो मेंबर होते हैं उनका कार्यकाल कितना होता है? तो Rajya Sabha के जो मेंबर होते हैं मुख्यतः सदस्यों का कार्यकाल जो है वो छह वर्ष का होता है, लेकिन जो Rajya Sabha होता है वो निरंतर चलने वाली सभा है, निरंतर चलने वाली सभा है, इसलिए इसका विघटन नहीं होता है। अब जब विघटन नहीं होता है तो क्या प्रोसेस है? जब विघटन नहीं होता है इसका मतलब इसका कार्यकाल निश्चित नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसके एक बट्टे तीन, एक तिहाई, एक बट्टे तीन मतलब एक तिहाई, एक तिहाई जो सदस्य होते हैं, जो मेंबर होते हैं, वो प्रत्येक दो वर्ष पे, प्रत्येक दो वर्ष पर क्या होते रहते हैं? रिटायर होते रहते हैं। प्रत्येक दो वर्ष पे रिटायर होते रहते हैं, सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो Rajya Sabha के प्रत्येक एक तिहाई जो मेंबर है प्रत्येक दो वर्ष पे क्या होते हैं? सेवानिवृत्त हो जाते हैं। रिटायर मीन्स सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो ये आप लोगों ने देखा कि यह जो है Rajya Sabha जो है वह निरंतर चलने वाली सभा है, यानी इसका विघटन बिल्कुल ही नहीं होता है, इसीलिए इसको Rajya Sabha को अस्थाई सदन भी कहा जाता है। ठीक, अब इसके मेंबर को आप लोगों ने देखा कि थर्टी इयर्स कम से कम चाहिए, तो थर्टी इयर्स चाहिए, इसीलिए इसको वरिष्ठों का सदन भी कहा जाता है। आपने देखा कि जो Rajya Sabha है इसके मेंबर का इनके मेंबर के निर्वाचन में एम एल ए की भूमिका होती है, विधायकों की भूमिका होती है। इसका मतलब सीधे सीधे दिखाई दे रहा है कि राज्य की भूमिका होती है, इसलिए यह किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। किसका? राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो ये तो था पूरा लोक सॉरी Rajya Sabha. अब हम लोग देखें कुछ ऐसे ही फैक्ट Lok sabha के बारे में। तो Lok sabha के बारे में क्या क्या है उसको थोड़ा सा हम लोग जान लें, उसके बाद से हम लोग चलेंगे प्रश्न पे जो इससे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। Lok sabha की अगर बात की जाए तो Lok sabha एक अस्थायी सदन है, यह लोअर सदन है, निचली सदन है और सदा न चलने वाली सदन है, और सदा न चलने वाली सदन भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि सामान्यतः Lok sabha का प्रत्येक पांच वर्ष पे क्या हो जाता है? विघटन हो जाता है। तो सामान्यतः Lok sabha का विघटन प्रत्येक पांच वर्ष पे हो जाता है। हाँ, पांच वर्ष से पहले भी हो जाता है। मंत्रिपरिषद अगर विघटन करने के लिए, यानी अविश्वास प्रस्ताव अगर पारित हो जाए, किसी के पास मत ना हो, बहुमत ना हो, तब भी विघटन हो सकता है। तो ये जो है यानी Lok Sabha हमेशा चलने वाली सदन नहीं है, यानी इसका विघटन हो सकता है, पाँच वर्ष से पहले भी हो सकता है और ऐसे पाँच वर्ष पे इसका विघटन हो भी जा, हो ही जाता है। प्रत्येक पाँच वर्ष पे प्रत्येक पाँच वर्ष पे आम चुनाव कराने पड़ते हैं। पहली बार Lok Sabha का चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन से बावन फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच में हुआ था, जिसमें प्रधानमंत्री कौन बने थे पहली बार? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ये पहली बार हुआ था पहली Lok Sabha का चुनाव। वैसे ही हम देखें कि अब इनके सदस्यों के बारे में कि इनके जो सदस्य हैं यानी इनके जो मेंबर हैं उनकी योग्यता क्या होगी। तो इसके जो मेंबर होते हैं वो परोक्ष रूप से यानी प्रत्यक्ष रूप से किसके द्वारा, सीधे जनता के द्वारा चुने जाते हैं, यानी जनता चुनती है। कैसे? वोटिंग के माध्यम से। जैसे आप लोगों ने Lok Sabha का चुनाव देखा होगा, Lok Sabha में जिसमें सामान्यतः कहा जाता है कि प्रधानमंत्री का चुनाव है, वास्तव में तो प्रधानमंत्री के चुनाव नहीं होता है, प्रधानमंत्री की अपॉइंटमेंट होती है। तो इसमें जो प्रधानमंत्री वाले चुनाव में मतलब अपॉइंटमेंट होता है, तो उसमें जो संसदीय का जो चुनाव होता है, उस संसदीय वाले चुनाव में आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें जो आपके जो Lok Sabha जो क्षेत्र होगा, उस Lok Sabha क्षेत्र से कई उम्मीदवार जो है उसमें चुनाव में भाग लेते हैं, भागीदारी लेते हैं और चुनाव में भागीदारी लेते हैं, प्रचार प्रसार करते हैं। आचार संहिता के कारण वो जो है चुनाव चौबीस घंटे पहले, अड़तालीस घंटे पहले सॉरी, वो बंद हो जाती है। और आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें से जिस पार्टी को या जिस व्यक्ति को, जिस सदस्य को सर्वाधिक मत मिलता है वह व्यक्ति क्या हो जाता है, निर्वाचित हो जाता है। अर्थात ये बात हुआ कि जो व्यक्ति ज़्यादा मत पाता है, ज़्यादा बहुमत पाता है, वो सीधे निर्वाचित हो जाता है। और वही हम लोग देखे थे एकल संक्रमणीय मत वाले में, उसमें क्या था, उसमें ज़्यादा और कम की बात नहीं थी, ये क्राइटेरिया थी अनुपातिक रूप से, और उसमें कम होता है तो उसका वोट ट्रांसफर हो जाता है किसी दूसरे में। एकल संक्रमणीय वाला भी जो गुप्त प्रणाली है उसमें भी होता है, लेकिन इसमें जनता ये वन पर्सन वन वोटिंग का कंसेप्ट इसमें चलता है। इसमें चलता है वन पर्सन वन वोट, यानी एक व्यक्ति के एक वोट वैल्यू रहता है, यानी एक व्यक्ति एक ही व्यक्ति एक ही उम्मीदवार को चुन सकता है। ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति तीन उम्मीदवार को चुन दिया, जब तीन उम्मीदवार को चुन जाए चुन देगा तो किसी को नहीं माना जाएगा इसमें।
और वही Rajya Sabha वाले में या राष्ट्रपति के चुनाव में या उपराष्ट्रपति के चुनाव में क्या होता है, जो एकल संक्रमणीय मताधिकार वाला प्रोसेस है उसमें क्या होता है, उसमें एक व्यक्ति लगभग जितने सदस्य होते हैं उन सभी सदस्यों को चुनता है, लेकिन उसमें प्रायोरिटी देखी जाती है कि किसकी प्रायोरिटी पहले है, किसकी वरीयता बाद में है, किसकी वरीयता हम पहले रख रहे हैं, वो देखा जाता है। यानी उसमें वरीयता का क्रम देखा जाता है। लेकिन इसमें वरीयता का क्रम से मतलब नहीं है। इसमें या आपके ग्राम पंचायत में भी चुनाव होता है या स्टेट लेजिस्लेटिव का भी चुनाव होता है, जो एम एल ए का चुनाव होता है, विधायकी का, उसमें आपको क्या देखा जाता है, आपके one vote one person concept चलता है, अर्थात एक व्यक्ति किसी एक ही सदस्य को चूज कर सकता है, वोटिंग कर सकता है। अब कोई व्यक्ति, एक व्यक्ति गया और दो से तीन व्यक्तियों को जो उम्मीदवार है उन सबको वोट दे आया कि मैंने सबको दे दिया है, तो उस स्थिति में क्या होता है, उसका वोट जो है अवैध हो जाता है, इलीगल हो जाता है, अवैध घोषित हो जाता है, काउंट नहीं की जाती है इसमें। इसलिए इस सिस्टम को, यानी Lok Sabha में जो चुनाव होता है वह कौन से सिस्टम के तहत होता है, तो first past the post system, इस सिस्टम के तहत Lok sabha में चुनाव होता है। और कंसेप्ट क्या होता है, one person one vote one member, एक व्यक्ति एक ही सदस्य का, एक ही उम्मीदवार का, कैंडिडेट का चुनाव कर सकता है, चाहे कितना हो कैंडिडेट आया हो। ये तो था आपके चुनाव का। अब हम देखते हैं कि इसमें अगर किसी व्यक्ति को Lok sabha का चुनाव लड़ना है, तो चुनाव अगर लड़ना है तो मिनिमम एज क्या होनी चाहिए, तो मिनिमम मिनिमम जो एज है उसकी पच्चीस इयर्स होनी चाहिए। अब आप देख रहे हैं यहीं पे Rajya Sabha में क्या था, थर्टी इयर्स था, तीस वर्ष था, इसीलिए उसको वरिष्ठों का सदन कहा जाता है। अब ये जनता डायरेक्ट चुन रही है, इसीलिए हम कहते हैं कि जो मंत्री परिषद होती है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, प्रधानमंत्री या सरकार होती है, वो सदन के प्रति उत्तरदायी जवाबदेही तो उसका होता है, लेकिन किस सदन के प्रति, Lok sabha के प्रति उत्तरदायी होती है सरकार। यानी Lok sabha के प्रति उत्तरदायी होने का मेन कारण यही से है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट जनता के द्वारा परोक्ष रूप से चुनकर गए होते हैं, तो इसलिए उनके उत्तरदायी होते हैं। और Rajya Sabha सामान्यतः राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, जानते हैं आप। तो इसमें मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, पच्चीस इयर्स। अब इसकी क्राइटेरिया हम लोग देख लेते हैं, क्या क्या क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्या होती है चुनाव लड़ने के लिए। तो पहला तो वह फिक्स है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी इंडियन होना चाहिए, ठीक है। दूसरा कि वह पच्चीस वर्ष की उम्र पूरा कर चुका हो। तीसरा, पागल और दिवालिया ना हो। चौथा, किसी न्यायालय द्वारा दिए गए फैसले में वह दो या दो से अधिक वर्ष के लिए दोषी ना हुआ हो, ठीक। और उन्नीस सौ इक्यावन आर पी ए और आर पी ए उन्नीस सौ पचास दो है, तो उन्नीस सौ इक्यावन के आर पी ए के तहत वो निर्हर घोषित न हुआ हो। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि लोकसभा, अब लोकसभा की जो अध्यक्षता जो करता है, चूंकि Council of Minister की नियुक्ति इसी से होती है, Council of Minister इसी से बनता है, और लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। ये हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में, लोकसभा उपाध्यक्ष के बारे में पढ़ चुके हैं, तो वहां पर तो हम लोगों ने पूर्ण रूप से इसको देखा है कि अध्यक्ष उपाध्यक्ष क्या होता है। तो आप इससे पिछले वाले वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको स्पष्ट रूप से पता चल जाएगा। अब देखते हैं थोड़ा सा हम लोग इससे हटके कि लोकसभा और राज्यसभा के जो प्रतिनिधि हैं, जो सदस्य हैं, वो कब कब निर्हर हो सकते हैं। तो पहला तो आप लोगों ने देखा कि निर्हर हो सकते हैं अगर वह जिस पार्टी से चुनाव लड़े हैं और जीतने के बाद उस पार्टी को छोड़ दें, तब निर्हर घोषित हो सकते हैं। दूसरा, अगर कोई न्यायालय दो या दो से अधिक वर्ष के लिए सजा सुनाए हो तब निर्हर घोषित हो सकते हैं। तीसरा कि जब वह किसी एक ही सदन में एक ही सदन में दो सीटों पर चुनाव लड़े हैं और दोनों पर जीत गए हैं, तो एक सीट को उनको त्यागना पड़ेगा, नहीं तो दोनों के दोनों सीट क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी। फिर अगर कोई व्यक्ति विधानसभा का सदस्य है और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए यहाँ का चुनाव जीत गया, या संसद का सदस्य बनने के लिए संसद का चुनाव राज्यसभा या लोकसभा का जीत गया, तो उसको चौदह दिन के अंदर बताना पड़ेगा कि वो कहाँ रहेगा, नहीं तो यहाँ की सीटें जो होगी समाप्त कर दी जाएगी, ये ध्यान है। फिर अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदन चुन लिया सदस्य चुन लिया जाता है और लोकसभा का भी वो सदस्य है, तो वह व्यक्ति अगर दस दिन के अंदर कंसल्टेंट नहीं होता है तो उसकी राज्यसभा की सीटें समाप्त कर दी जाती है। और क्या प्रोसेस है? और प्रोसेस है कि अगर जो सदस्य है, कोई भी सदस्य लगातार साठ दिन सदन में अगर अनुपस्थित हो, लगातार साठ दिन, साठ दिन का मतलब क्या हुआ, सामान्यतः मान लीजिए दो माह, तो सामान्यतः लगभग दो माह तक लगातार अगर अनुपस्थित है वो, तो अभी उनकी सदस्यता क्या हो सकती है, उनकी सदस्यता समाप्त हो सकती है। और दल बदल के आधार पर भी, और दल बदल के आधार पर निर्हर घोषित हुए हों तब भी। अब एक चीज यहां पे पॉइंट आउट करने वाला है कि मान लीजिए कोई सदस्य है, सपोज that मान लीजिए कोई सदस्य है और वो आपका कोई सदस्य है, मान लीजिए मेंबर है, और यह सदस्य मान लीजिए कोई ए सदस्य है और ये चुनाव जीत जाता है और बाद में पता चलता है कि ये क्राइटेरिया जो था चुनाव लड़ने का उसके तहत तो ये निर्हर था, तो क्या उस व्यक्ति को निर्हर घोषित किया जा सकता है? प्रश्न ये है। अब अगर उस व्यक्ति को निर्हर घोषित करना भी हो तो व्यक्ति निर्हर घोषित कैसे होगा? उसके लिए हाई कोर्ट में जाया जा सकता है, सर्वप्रथम हाई कोर्ट जाया जाएगा। हाँ, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट बाद में जाया जा सकता है, लेकिन सर्वप्रथम हाई कोर्ट जाया जाएगा। तो ये सारे कुछ फैक्ट थे जो हम लोग आज के सेशन में जो पिछले दस वर्षों में पूछा गया है उस पर देखेंगे। हालांकि लोकसभा और राज्यसभा बहुत बड़ा टॉपिक है, इस पर हम लोग पिछले क्लास में भी देख चुके हैं कि लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है, उपराष्ट्रपति क्या होता है, राज्यसभा की अध्यक्षता जो करता है वो क्या होता है, राज्यसभा के उपसभापति क्या होते हैं, उपाध्यक्ष क्या होते हैं, कैसे चूज किया जाता है, इस सब हम लोग देख चुके हैं, सब पर डिस्कशन कर चुके हैं। तो पिछले क्लास को आप देखेंगे तो स्पष्ट रूप से आपको समझ में आ जाएगा। अब डायरेक्ट हम चलते हैं प्रश्न पे, जिन प्रश्नों को बीपीएससी ने पिछले दस वर्षों में पूछा है, तो कौन कौन से वो प्रश्न है तो हम देखते हैं। जैसे पहले से हम कुछ और फैक्ट थोड़ा सा देख लें कि उन्यासी में क्या है, संसद का गठन है, ये हम लोग देख ही रहे थे। वैसे ही अगर देखा जाए और अस्सी में क्या है, राज्यसभा का गठन है, इक्यासी में लोकसभा का है, बयासी में प्रत्येक जनगणना के बाद जो पुनर्समायोजन होता है उसके बारे में लिखा गया है। पुनर्समायोजन कब तक हुआ है, एक उन्नीस सौ इक्यावन के के बाद बावन में हुआ, एक उन्नीस सौ बासठ में हुआ है, एक उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है और चौथा हो गया है दो हज़ार दो में। तो चार बार परिसीमन अभी तक हुआ है। तो अभी तक कितने बार परिसीमन हुआ है, चार बार प्रत्येक जनगणना के बाद। अब चौरासीवां संवैधानिक संशोधन के द्वारा इसको कह दिया गया कि दो हज़ार छब्बीस तक अब यही सीटें बरकरार रहेंगी। हालांकि सतासीवें संवैधानिक संशोधन द्वारा ये कहा गया दो हज़ार तीन, इसके द्वारा कहा गया सतासीवें के द्वारा कि ये जो परिसीमन हो रहा है वो लास्ट दो हज़ार एक के जनगणना पे लास्ट वाला, यानी लास्ट वाला जो परिसीमन हुआ है दो हज़ार एक के जनगणना पर मान्य होगा, ये सतासीवें में किया गया। तो ये आर्टिकल बयासी में ऐसा चीज लिखा गया है। तिरासी में क्या है, संसद के सदनों की अवधि कितनी होगी, तो मैंने बताया है कि राज्यसभा की अवधि कितनी है, लोकसभा की अवधि कितनी है, हम लोग देखे ही हैं। ठीक चौरासी में क्या लिखा गया, संसद की सदस्यता के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, राज्यसभा के सदस्यों के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, लोकसभा के सदस्यों के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, ये हम लोग देखे हैं। ठीक वैसे ही पचासी में हम लोगों ने देखा कि संसद के सत्र, सत्र आसान और विघटन, ये सब हम लोग पहले देख ही चुके हैं। छियासी में राष्ट्रपति दोनों सदनों को जो संबोधित करता है, ये सब हम लोग पिछले वीडियो में ने देखा है। उसके बाद से अगर हम चलें तो अगला पॉइंट है नवासी, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के बारे में हम लोगों ने देखा है कि राज्यसभा के जो अध्यक्षता करते हैं कौन करते हैं। फिर नाइनटीन में है कि उपसभापति पद की रिक्ति पर क्या होगा, ये सारी चीज़ें हम लोग पहले से देख चुके हैं, तो इसको हम लोगों ने देखा है। आगे आगे अब सीधे हम चलते हैं प्रश्न पे।
जो प्रश्न पिछले दस वर्षों में बीपीएससी के द्वारा पूछे गए हैं। जैसे पहला कहा गया है कि जहां तक Lok Sabha में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे और तीसरे नंबर पे हैं, ये कहा गया है। ठीक है, तो अगर बात की जाए Lok Sabha में तो आप जानते हैं कि Lok Sabha में सर्वाधिक सीटें जो है अस्सी सीटें कहाँ से है, यूपी से है। दूसरे नंबर पे आपका आता है महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पे आपका आता है पश्चिम बंगाल। तो इस तरह से अगर हम देखें तो पहले नंबर पे तो आता है यूपी, तो पहला नंबर की बात किया ही नहीं गया है। अब दूसरे और तीसरे नंबर, दूसरे और तीसरे, दूसरे पे तो महाराष्ट्र आता है, तीसरे पे पश्चिम बंगाल। तो महाराष्ट्र कहाँ कहाँ है ये हम लोग देख लेते हैं। तो महाराष्ट्र इस ऑप्शन में भी नहीं है, इस ऑप्शन में भी नहीं है, और महाराष्ट्र आपके दो ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, एक पहला और एक तीसरा। अब इसमें हम देखें, चूंकि तीसरे नंबर पर एग्जैक्ट तो पश्चिम बंगाल है, अब पश्चिम बंगाल ना ही इसमें है और ना ही इसमें है, तो हम देखेंगे अब इन दोनों में कौन आएगा इसके बाद, तो इन दोनों में आएगा बिहार। इसलिए इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन ए, बिहार और महाराष्ट्र। तो अगर पश्चिम बंगाल दिया होता तब हो जाता सीधे महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, लेकिन पश्चिम बंगाल चूंकि ऑप्शंस में नहीं थे इसलिए ऑप्शन ए सही होगा। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा कि प्रश्न, इस प्रश्न का जैसे महाराष्ट्र में अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र में पहले अड़तालीस सीटें थी, अगर देखिए उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें हैं, सेकेंड नंबर पे महाराष्ट्र में अड़तालीस सीटें हैं, थर्ड नंबर पे पश्चिम बंगाल है बयालीस, और ठीक मध्य प्रदेश जो है उनतीस सीटों में है, फिर तमिलनाडु उनतालीस सीटों में है और बिहार चालीस सीटों में है। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि बिहार में चालीस सीटें, तमिलनाडु में उनतीस, मध्य प्रदेश में उनतीस, यानी देखिए मध्य प्रदेश में कितना है, उनतीस ही है। तो इस तरह से मध्य प्रदेश में उनतीस है। तो आप देख सकते हैं जो हमारा प्रश्न पूछा गया था यहाँ मध्य प्रदेश में है कितना, अगर एमपी की बात किया जाए उनतीस है, इसमें कितना है अड़तालीस है, इसमें कितना है चालीस है। तो इस तरह से ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो रहा है, ऑप्शन ए सही हो रहा है। तो अगला प्रश्न कह रहा है Lok Sabha चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त ना हो सके, कितना, तो वैध मतों का कितना मत अगर उसको प्राप्त नहीं होगा तो अपनी जमानत वो खो देगा। तो देखिए इसका सिंपल सा आंसर है कि अगर कोई सदस्य, हालांकि Lok Sabha में नहीं लागू होता है, कुल वैध मतों का एक बटे छह मत अगर प्राप्त नहीं करता है तो वह अपनी सदस्यता क्या होता है, अपनी जमानत जो है वो क्या कर देता है, खो देता है। तो इसमें देखिए कौन सा, क्या एक बटे तीन बिल्कुल ही नहीं, क्या एक बटे चार बिल्कुल नहीं, एक बटे पाँच बिल्कुल नहीं, एक बटे छः तो है ही नहीं। इसका मतलब ये दिए गए जो हमारे प्रश्न में ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन डी सही होगा।
अगला प्रश्न कह रहा है लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो मैंने अभी पहले शुरू में बताया उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन तक। तो आप देख लीजिए कौन सा ऑप्शन इसमें दिखाई दे रहा है। क्या उन्नीस सौ इक्यावन है कहीं? उन्नीस सौ इक्यावन उन्नीस सौ इक्यावन कहीं नहीं है। इसका मतलब ऑप्शन बी सही है। इसका मतलब क्या ऑप्शन होगा? Option B. अगर उन्नीस सौ इक्यावन दिया होता तब तो कंफ्यूजन होता, तब तो स्पष्ट रूप से इसको देना चाहिए था। तो फरवरी उन्नीस सौ बावन तक, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन तक हुआ था पहला लोकसभा का चुनाव। तो आप देख सकते हैं पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ बावन के मध्य में हुआ था पहला लोकसभा का चुनाव। और लोकसभा का प्रथम अधिवेशन पूछे तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था, जिसमें प्रधानमंत्री कौन चुने गए थे इसमें? जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न, लोकसभा का नेता कौन होता है? बताइए तो, बहुत हम लोग पढ़ चुके हैं इसको। लोकसभा का नेता कौन होता है? क्या राष्ट्रपति लोकसभा का नेता होता है क्या? वो तो किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। लोकसभा का अध्यक्ष वो तो सदस्य, वो तो अध्यक्षता करता है। चौथा ऑप्शन तो ऐसे ही गलत है, प्रधानमंत्री। तो लोकसभा का नेता तो सामान्यतः प्रधानमंत्री होता है। चूंकि सामान्यतः प्रधानमंत्री को कहाँ से होना चाहिए? लोकसभा से ही होना चाहिए। लेकिन भारत के संविधान में ऐसा मेंशन नहीं है कि केवल लोकसभा से ही वो हो सकता है, राज्यसभा से भी हो सकता है। और ऐसे तो देखा जाए तो कोई व्यक्ति छह माह तक मंत्री बन सकता है, सदन का नेता चुन लिया जाए तो, लेकिन छह माह के अंदर उसको सदस्यता लेनी पड़ती है। तो इस तरह से इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन बी। तो पचहत्तर एक के द्वारा कहा गया। अगला प्रश्न हमारा लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है। अब देखिए लोकसभा का के स्पीकर का निर्वाचन कैसे होता है। देखिए संसद के सभी सदस्यों के द्वारा नहीं, संसद के सभी सदस्य का मतलब तो हो जाएगा आपका लोकसभा भी और राज्यसभा भी। तो चूंकि लोकसभा का स्पीकर है, ये पहले हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े हुए हैं पिछले क्लास में कि लोकसभा का स्पीकर है तो राज्यसभा के मेंबर की इसकी आवश्यकता ही नहीं, लोकसभा के ही सदन से चुने जाते हैं। तो पहला ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया। दूसरा, प्रत्यक्ष रूप से जनता, जनता बिल्कुल नहीं चुनती, जनता तो केवल अपना क्या चुनती है, एम पी चुनती है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी सांसद चुनती है। तीसरा कह रहा है लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल के सदस्यों के द्वारा नहीं, लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा चुनाव होता है। वो अलग बात है कि हाँ पर जो बहुमत जिसकी होती है उसकी ज्यादा बनता है, लेकिन सभी सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। तो इसलिए इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन सी। तो इस समय भी वर्तमान लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है। कौन सा लोकसभा लोकसभा चल रहा है? अठारहवीं। अठारहवीं के भी यही हैं और सत्रहवीं जब था तब भी यही थे, ये ध्यान रहे।
अगला प्रश्न है, धन विधेयक पेश किया जाता है। देखिए धन विधेयक हम लोग पिछले क्लास में पढ़े हैं कि धन विधेयक को परिभाषित करने की शक्ति किसके पास है? लोकसभा के स्पीकर के पास है, लोकसभा के अध्यक्ष के पास है। कि कोई बिल धन विधेयक है कि नहीं है वह कौन परिभाषित कर सकता है? लोकसभा का अध्यक्ष। तो लोकसभा के अध्यक्ष परिभाषित कर सकता है और राज्यसभा की बिल्कुल शक्ति इस पे नहीं है। राज्यसभा के पास केवल चौदह दिन का समय होता है, उसमें संशोधन करे या बिना संशोधन के भी लौटाए, या उस उसमें राज्यसभा का इसका जो रोल होता है बहुत माइनर होता है। लोकसभा इसको मान मान भी सकता है या न भी मान सकता है। तो धन विधेयक के संदर्भ में तो केवल लोकसभा ही होगा, राज्यसभा होगा नहीं, इसलिए ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा? ये ये का राज्यसभा लोकसभा दोनों बिल्कुल नहीं, लोकसभा और राज्यसभा दोनों संयुक्त सत्र में बिल्कुल संयुक्त सत्र होती नहीं इस पर, राज्यसभा बिल्कुल नहीं होगी, इसलिए ऑप्शन हमारा ये सही होगा पहला। तो अगला प्रश्न है, संसद संसद के संयुक्त सत्र। अब देखिए संयुक्त सत्र आ गया, यानी जिक्र हो गई आर्टिकल एक सौ आठ की, एक सौ आठ की। बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। कब बुलाता है? संवैधानिक संशोधन विधेयक पर तो नहीं बुलाएगा, धन विधेयक पर नहीं बुलाएगा। तो सामान्य जो विधेयक है उस पर गतिरोध हो जाने के कारण राज्यसभा और लोकसभा में राष्ट्रपति जो है संयुक्त अधिवेशन बुलाते हैं, लेकिन अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के स्पीकर। अगर स्पीकर नहीं हो तो डिप्टी स्पीकर, अगर डिप्टी स्पीकर भी नहीं हो तो उपसभापति। तो देखिए ऑप्शन हमारा क्या है, राष्ट्रपति करता है क्या? बिल्कुल नहीं। उपराष्ट्रपति करता है? बिल्कुल ही नहीं। प्रधानमंत्री? बिल्कुल नहीं। कौन सा ऑप्शन होगा? सी, यानी लोकसभा के अध्यक्ष। तो इस तरह से इस प्रश्न का आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा। ठीक, अगला प्रश्न है, एक एम पी की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार कितने समय तक अनुपस्थित रहता है? बताए तो। ये तो मैंने अभी डिस्कशन किया है कि अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लगातार साठ दिनों तक लगातार साठ दिनों तक अगर अनुपस्थित रहते हैं तो क्या होती है, उनके मेंबरशिप जो होती है समाप्त हो जाती है। तो साठ दिन का मतलब कितना हुआ? टू मंथ, यानी दो माह। तो देखिए कौन सा ऑप्शन आपका सही है, ऑप्शन बी। इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा क्या? Option B. ठीक, अगला प्रश्न है, भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है किसका? राज्य सरकार का? बिल्कुल ही नहीं। राज्य और केंद्र दोनों का? बिल्कुल ही नहीं। ये है या नहीं? ये ऑप्शन सही है, केंद्र सरकार का मुखिया होता है। तो भारत का प्रधानमंत्री क्या होता है? केंद्र सरकार का मुखिया होता है। और Council of Minister का क्या होता है? हेड होता है। ठीक, तो इस तरह से हमारा आंसर होगा ऑप्शन बी।
ठीक, अगला है, अगला प्रश्न है Rajya Sabha में होते हैं तो Rajya Sabha में कितने मेंबर होते हैं? मैक्सिमम मैंने बताया शुरू में दो सौ पचास, दो सौ अड़तीस राज्यों से बारह मनोनीत किए जाते हैं। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, दो सौ अस्सी सदस्य जिनमें से बीस, बिल्कुल ये गलत ही है क्योंकि बीस सदस्यों का तो मनोनयन मनोनयन जो है वो राष्ट्रपति करते ही नहीं है, तो ऐसे ही गलत है। अब अठारह का भी नहीं करते हैं मनोनीत, तो ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही गलत लग रहा है। अब ये बच गया दो ऑप्शन, इसमें भी बारह सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, इसमें भी बारह सदस्यों को मनोनीत करते हैं, तो यहाँ से तब क्लियर नहीं होगा, होगा कहाँ से क्लियर, दो सौ पचास से, इस दो सौ पचास यहाँ पे है, तो इसलिए ये ऑप्शन सी सही है। यानी Rajya Sabha में जो स्ट्रेंथ है मेंबर की कितनी है, दो सौ पचास, जिसमें दो सौ अड़तीस राज्यों की और बारह मनोनीत होते हैं। कितने क्षेत्रों से? चार क्षेत्रों से, कला, साहित्य, समाज सेवा और कला, साहित्य, समाज सेवा और चौथा कहाँ से, विज्ञान, इन चार क्षेत्रों से। तो ये हम लोग पहले डिस्कशन कर ही चुके हैं। अगला प्रश्न है Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व में शामिल है, कौन शामिल है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य बिल्कुल शामिल है। नागरिकों द्वारा सीधे क्या चुने गए? बिल्कुल ही नहीं चुने जाते हैं, सीधे नागरिक चुनते ही नहीं है। अप्रत्यक्ष रूप से नागरिकों द्वारा और उनके प्रतिनिधियों के माध्यम से चुने गए सदस्य, अप्रत्यक्ष रूप से नागरिकों द्वारा जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं उनके द्वारा, उनमें उपयुक्त में से एक से अधिक, तो चूंकि ऑप्शन डी सही होगा। क्यों? क्योंकि कह रहा है Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व में कौन शामिल होता है, तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य बिल्कुल शामिल होते हैं, बारह लोग। और कौन शामिल होते हैं? अप्रत्यक्ष रूप से नागरिकों के द्वारा जो प्रतिनिधि चुने गए हैं, कौन, जैसे एम एम एल ए हैं, उनके द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है, किनका? Rajya Sabha के मेंबर का। तो इसलिए इसमें दोनों ऑप्शन सही है, ऑप्शन ए ऑप्शन सी दोनों सही है। इस तरह से ए वाला ऑप्शन हमारा सही है क्योंकि कह रहा है उपयुक्त में से एक से अधिक सही, तो ये हुआ हमारा आंसर इस प्रश्न का। अगला प्रश्न, हमारे संविधान के अनुसार Rajya Sabha का कार्यकाल, Rajya Sabha का कार्यकाल क्या होता है? दो वर्ष में एक बार समाप्त हो जाता है, बिल्कुल समाप्त होता ही नहीं है। प्रत्येक पांच वर्ष में समाप्त हो जाता है, बिल्कुल ही नहीं होता है। समाप्त होने का विषय नहीं है, या छह वर्ष में समाप्त हो जाता है। अब देखिए कंफ्यूजनल है, छह वर्ष में समाप्त हो जाता है या समाप्त होने का विषय नहीं है, बताएं तो। तो जैसा कि हम लोग देखे हैं कि Rajya Sabha जो है वह अस्थायी सदन है, यानी कभी भी इसका विघटन नहीं होता है, कभी भी समाप्त नहीं होता है। इसके एक तिहाई जो सदस्य हैं प्रत्येक दो वर्ष पे क्या होते हैं, सेवानिवृत्त होते हैं।
सेवानिवृत्त होते हैं, तो ये कभी भी समाप्त नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है। अच्छा, इनके सदस्यों का कार्यकाल पूछा होता तो छह होता, लेकिन ये चूंकि Rajya Sabha का कार्यकाल पूछा है तो बिल्कुल समाप्त होने का विषय ही नहीं है Rajya Sabha, क्योंकि कभी विघटन ही नहीं होता है इसका। अगला प्रश्न है, कौन सा सही नहीं है? धन संपत्ति के मामले में Rajya Sabha शक्तिहीन है, बिल्कुल ये तो सही है, क्योंकि Rajya Sabha के पास कोई शक्ति नहीं है, Lok sabha के पास पूर्णतः शक्ति है इसके मामले में। दूसरा है, धन विधेयक की शुरुआत Rajya Sabha में होती है, बिल्कुल ही नहीं होती है, Lok sabha में होती है, Rajya Sabha की कोई स्ट्रेंथ ही नहीं है इसमें। तीसरा, Lok sabha द्वारा पारित किए जाने के बाद Rajya Sabha को चौदह दिनों के भीतर विधेयकों पर पारित करना होता है, बिल्कुल सही बात है। चौदह दिन के अंदर अगर पारित नहीं करता है Rajya Sabha तो उसको पारित समझ समझ लिया जाता है ऑटोमेटिकली। चौथा है, Rajya Sabha किसी धन विधेयक को पारित कर सकती है अथवा कतिपय सिफारिशों के साथ उसे Lok sabha को लौटा सकती है, बिल्कुल लौटा सकती है। अब ये Lok sabha के ऊपर है कि Lok sabha उसको माने या ना माने, तो ये भी बात सही है। तो इस तरह से क्या पूछा था हमसे, सही नहीं है, तो सही नहीं कौन है? यही ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो सही नहीं है, इसका मतलब ऑप्शन बी सही हो गया हमारा इस तरह से। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन बी। ठीक वैसे ही अगर देखें अगला अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न तो संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और कहाँ हुआ है तो बताएं। अनुच्छेद तीन सौ बावन में, चौहत्तर में, तीन सौ छप्पन में या छिहत्तर में? चौहत्तर में मंत्रिपरिषद का किया गया है, मंत्रिमंडल का किया नहीं गया, इसलिए यह ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। अगला है छिहत्तर, छिहत्तर में बिल्कुल ही नहीं है, राष्ट्रपति के संदर्भ में मंत्रिपरिषद का कर्तव्य है, और सॉरी अटॉर्नी जनरल है इसमें, महान्यायवादी, सॉरी महान्यायवादी, तो छिहत्तर में तो ये होगा ही नहीं। अब बच गया दो ऑप्शन, एक राष्ट्रपति शासन, तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन, जब आपातकाल पढ़ेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे, तो इसमें बिल्कुल नहीं किया गया। तीन सौ बावन में किया गया, और कब किया गया? चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा ये प्रावधान किया गया कि कंसल्टेड विथ the cabinet, तब जाके ओ क्या बोला था, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल जारी किया जाता है। तीन सौ बावन में क्या प्रावधान है, आपातकाल लिखा गया, राष्ट्रीय आपातकाल, नेशनल इमरजेंसी है। चौहत्तर में मंत्रिपरिषद है, दो सॉरी तीन सौ छप्पन में क्या है, राष्ट्रपति शासन है, और छिहत्तर में अटॉर्नी जनरल है, महान्यायवादी है। तो ये था हमारा, यानी इस प्रश्न का उत्तर कौन सा होगा, ऑप्शन ए। ऐसे तो हमारे संविधान में कैबिनेट शब्द जो है मेंशन नहीं है, तो इस तरह से देख सकते हैं कौन सा होगा, तीन सौ बावन के खंड तीन में किया गया। इसके अनुसार राष्ट्रपति आपातकाल की उद्घोषणा तभी कर सकेगा जब मंत्रिमंडल उसे लिखित रूप से सिफारिश करे। एक का प्रावधान किया गया, चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा ये प्रावधान किया गया। तो संविधान में तो ऐसे मेंशन नहीं है। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा आज का हमारा जो सेशन था वो Lok Sabha और Rajya Sabha पे था। और भी बहुत सारे प्रश्न हैं Rajya Sabha से रिलेटेड, जो हम लोग संसद के कुछ और पॉइंट जो है Lok Sabha का जब पॉइंट पढ़ेंगे तो उसमें डिस्कशन करेंगे। तो आप लोगों ने देखा कि पिछले दस वर्षों में कैसा ट्रेंड रहा है बीपीएससी का, संसद से कितना कैसे किस तरह से प्रश्न घुमा के पूछ सकता है। तो आप आशा करते हैं कि आपका जो है इस जो सेशन जो यहाँ चल रहा है बीपीएससी का, जो नोटबुक के द्वारा जो प्रोवाइड कराया जा रहा है जो एक प्रोग्राम के रूप में, तो वो आपसे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल रहा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो हमारे भी हौसला बढ़ेगी, और हौसला बढ़ेगी तो हम और अच्छी तरह से जो फंडामेंटल टॉपिक्स होते हैं उसके तहत से मैं समझाऊंगा और समझा के, और तब जैसे हमारा जो पहले से ही प्रक्रिया रहा है कि पहले मैं उसको समझाता हूँ उस चीज़ को, कंसेप्ट को, उसके बाद से हम लोग पिछले दस वर्षों में जो पेपर पूछे गए हैं पेपर में बीपीएससी के द्वारा उस पर हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो उस तरह से और अच्छे तरह से फैक्ट के रूप में मैं ये आपके सामने प्रस्तुत कर, करूँगा और अच्छे तरह से पॉलिटी को, ताकि आपको आने वाले प्रीलिम्स एग्जाम में बिल्कुल ही दिक्कतों का सामना न करना पड़े। आप केवल एक बार पूरा सीरीज देख सक, देख लें तो पूरा एक बार रिवाइज हो जाए, ऐसा मैं सोच रहा हूँ बनाने के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, शेयर करें। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।